हाँ जी साहब, तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। देखिए साहब, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं मैथमेटिक्स का सारणिक वाला टॉपिक हमारा चल रहा था मैथमेटिक्स में। इसका पार्ट वन मैंने ऑलरेडी बना दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप पार्ट वन को देख लेना। ठीक है, इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे मैथमेटिक्स का सारणिक का पार्ट 2। इसमें हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे सारणिक वाले लेसन से। ठीक है साहब, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे पहली बार आया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों को लगातार हमारे चैनल के माध्यम से प्रिपरेशन कराई जा रही है, इसीलिए। ठीक है साहब, तो क्लास को स्टार्ट करते हैं कुछ ज़बरदस्त और इंटरेस्टिंग लाइनों के साथ। मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में सही, कहते हैं साहब, मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में सही, तो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए, तो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। हो गई पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, हो गई पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए। इस हिमालय में, इस हिमालय में कोई गंगा, सॉरी, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। तो इन्हीं इंटरेस्टिंग लाइनों के साथ हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए साहब, क्लास को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप लोग पहला प्रश्न देख पा रहे होंगे, इम्पॉर्टेंट क्लास होने वाली है और इसमें हम डिटर्मिनेट यानी कि सारणिक से क्वेश्चन को सॉल्व कराने वाले हैं। आप लोग इस क्वेश्चन को देख पा रहे हो स्क्रीन पर हमारे पास दे रखा है, एक हमारे पास सारणिक दे रखा है। इस सारणिक को हमें प्रूव करके लेने के कराना है कि इतनी वैल्यू इसके बराबर है। अब देखिए साहब, इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर एक कंडीशंस आपको फॉलो करनी है। ये हमारा रो हो गया R one, R two, R three, ये तीन गुणा तीन का डिटर्मिनेट यहाँ पर दे रखा है। तो आर टू में हमने रिप्लेस कर दिया R two minus R one, R three में रिप्लेस कर दिया R three minus R one. देखिए साहब, अब जैसे ही आप इतना रिप्लेस करोगे तो हमारे पास निकल के वैल्यू ये निकल के आ जाएगी साहब। इंपॉर्टेंट क्लास हो रही है, आप लोगों को देखते रहना लास्ट तक। Y minus X S Y square minus S square upon Z minus X, sorry Z minus X Z square minus S square. ये सी वन के रेस्पेक्ट में मैंने इसका क्या कर दिया, इसका मैंने विस्तार कर दिया। अब आप लोग क्या करोगे, इसका विस्तार करोगे तो इस प्रकार से कंडीशन निकल के आ जाएगा। रो की गुणा इसके साथ कर दोगे, इसकी गुणा इसके साथ कर दोगे, ये नियम होता है विस्तार करने का। ठीक है, तो इसकी गुणा मैंने इसके साथ कर दिया और माइनस का सिंबल हमेशा इसके बीच में रहता है, तो माइनस का मैंने इसके साथ यहाँ पर गुणा कर दिया। तो आप लोग जब इसकी गुणा करोगे तो हमारे पास ये condition A square minus Y square का फार्मूला होता है एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई। तो वही कंडीशन यहाँ हमने पुट कर दी है, यहाँ पर देखना ध्यान से वही कंडीशन पुट की है। अब आप लोग क्या करोगे, दिमाग से सोचोगे कि यहाँ वाई माइनस एक्स यहाँ भी है, वाई माइनस एक्स यहाँ भी है और जेड माइनस एक्स यहाँ भी है, जेड माइनस एक्स यहाँ भी है। मैं क्या करूँगा, इसमें से कॉमन कर लूँगा। अब जैसे ही आप इतना कॉमन करोगे तो इस प्रकार से देखोगे कि जेड प्लस एक्स और माइनस वाई प्लस एक्स। अब देखना साहब, एक्स से एक्स तो नेगलेक्ट हो जाएगा, हमारे पास क्या बचेगा, हमारे पास बचेगा जेड जी, क्या बचेगा, ये माइनस का वाई हो जाएगा। हाँ क्या हो जाएगा साहब, देखिए एक्स से ऐसे तो कट जा रहा है, हमारे पास जेड माइनस वाई बच जाएगा। अब देखिए साहब, ये हमारे पास कंडीशन निकल के आ गया, ध्यान से देख लेना, वाई माइनस एक्स और एक्स माइनस जेड और जेड माइनस वाई, ये हमारे पास इस प्रकार से प्रूव हो गया। और ये हमारा राइट हैंड साइड से मैंने इसको लेफ्ट हैंड साइड में कन्वर्ट कर दिया। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आज की क्लास में डिस्कस करा रहा हूँ। ठीक है, तो आगे भी क्लास को आप देखते रहिए, बड़ा मज़ा आने वाला है आज की क्लास में डियर स्टूडेंट। अगला यहाँ पर दे रखा है प्रूफ डेट सिद्ध कीजिए कि हमारे पास कोई Determinant दे रखा है, हमें फोर ए बी प्रूव करके लेकर आना है। चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, बस ये अठारह में नहीं आया था, उन्नीस में आ गया, और बच्चों ये बीस में भी नहीं आया, इसका मतलब इक्कीस में आएगा। चैलेंज कर रहे हैं, इक्कीस में आएगा, लिख लीजिए। देखिए इसका हम क्या करेंगे, सिंपल सा फार्मूला इसमें लगाना है, जो सारणिक हमारे पास दे रखा है इसका हम लोग प्रसार करने वाले हैं। अगर आप लोगों को प्रसार करना नहीं आता है तो पार्ट वन वीडियो जरूर देख लीजिए, और पार्ट वन वीडियो में मैंने इसका बताया है कि इसका हम लोग किस प्रकार से इसका प्रसार करते हैं, वहाँ पर आप बड़े ईजिली सीख सकते हो। ठीक है साहब, प्रसार मैं यहाँ पर कर देता हूँ। देखिए प्रसार कर, करने पर देखिए साहब, A minus A plus two B और minus C two B plus C, A plus C minus का ए प्लस सी। अब देखिए साहब, देखिए साहब अब हम क्या करेंगे, आर वन में रिफ्लेक्स कर देंगे, R one minus R two और प्लस आर थ्री, मतलब इन दोनों को हम जोड़ेंगे। ये हमारा आर वन हो गया, यानी ये आर टू हो गया, ये हमारा आर थ्री हो गया। दोनों कंडीशन को हम ऐड करके क्या करेंगे, आर वन में से माइनस रिप्लेस कर देंगे। अब देखिए साहब, अब आप लोग क्या करोगे, जैसे ही आप रिप्लेस करोगे हमारे पास कंडीशन निकल के आ जाएगा, और माइनस का टू बी और माइनस का two B zero, A plus B और बी ए और बी बी प्लस सी और सी, ये हमारे पास कंडीशन निकल के आ गया साहब। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से टू बी कॉमन करने वाले हैं और माइनस का टू बी हमने कॉमन कर लिया। अब यहाँ पर कॉमन नहीं किया है, आर वन के सापेक्ष हम इसमें विस्तार कर रहे हैं। जब इसका विस्तार करोगे तो देखिए साहब क्या निकल के आ जाएगा, माइनस का टू बी हमने यहाँ से कॉमन कर लिया है, हमारे पास बचा बी सी और यहाँ से बच जाएगा ए और बी प्लस सी और माइनस का A plus C, sorry A plus B और इंटू में सी और माइनस का ए बी। अब देखिए साहब, इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। और माइनस का हमारे पास टू भी ऑलरेडी यहाँ चल रहा है। अब देखिए साहब, ए बी से ए बी कट जाएगा, है ना, बी सी से बी सी भी कट जाएगा और माइनस का टू ए सी हमारे पास बच जाएगा। अब देखिए टू और टू हो गया फोर, माइनस माइनस हो गया प्लस, तो प्लस का four A B C is the right answer. इस प्रकार आप बोल सकते हो कि इति सिद्धम ऐसा लिख दो, है ना, तो आपको फुल मार्क्स मिलने वाले हैं। देखिए साहब, यहाँ पर अगला क्वेश्चन दे रखा है, कोई हमारे पास डिटर्मिनेंट दे रखा है और ये क्वेश्चन हमें जीरो के बराबर प्रूव करना है। मैं बता दूं, ऐसा क्वेश्चन 2019 में भी आया हुआ था। देखिए साहब, अब आप क्या करोगे, सी टू में रिप्लेस कर दोगे। हम क्या करते हैं, हम सी वन ये हमारा हो गया, एक मिनट दिखा देते हैं आप लोगों के लिए। देखिए ये हमारे पास सी वन हो गया, इसको सी टू बोलेंगे, इसको सी थ्री बोलेंगे। अब हमने सी टू में रिप्लेस किया C two plus C three. जब आप इतना करोगे ना तो विश्वास मानना आपका क्वेश्चन हल हो जाएगा। एक्स बाई जेड मैंने कॉमन कर लिया, X plus Y plus Z को कॉमन करोगे तो वन वन कंडीशन निकल के आ जाएगा। अब ये नियम क्या होता है, इसमें मैंने कॉमन तो कर लिया, नियम ये होता है माय डियर स्टूडेंट, ध्यान से समझना कि हमने आपको बताया था जब किसी सारणिक में दो स्तंभ या दो रो सर्वांगसम हो तो उस कंडीशन में वैल्यू जीरो हो जाती है। ये सारणिक का नियम होता है। इस प्रकार से पूरी वैल्यू जीरो निकल के आ जाएगी। बिल्कुल सिंपल वे में मैंने इसको सॉल्व करा दिया। देखिए अगला यहाँ पर हमारे पास दे रखा है, सारणिकों का प्रयोग करके ए वन और दो और बी बराबर तीन और छः को मिलाने वाली रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। देखिए साहब, ये जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ ना, ये किसी मुझसे स्टूडेंट ने मेरे व्हाट्सएप ग्रुप पर आ, इस क्वेश्चन को भेजा था, तो उसी की डिमांड पर मैंने ये क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूड किया है, क्योंकि वो भी देख सकता है अपने इस क्वेश्चन के लिए। अब देखिए साहब, अब इसका फार्मूला होता है, जबकि संरेखण का मैंने फार्मूला ऑलरेडी बता दिया है कि क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर जीरो अगर प्रूव होकर आ रहा है तो वो हमारी कंडीशन क्या है, संरेखण हो जाएगी। देखिए फार्मूला होता है one point two X one Y one X two Y three X three Y three one one one. ये सारी वैल्यू आप इसमें पुट कर दोगे। देखिए साहब वन और दो, ये मैंने वन और दो कहाँ से लिया, यहाँ पर जो कंडीशन दे रखी है इसको आप मानोगे एक्स वन, इसको मानोगे वाई वन, इसको एक्स टू वाई थ्री, है ना, एक्स वन एक्स थ्री और वाई थ्री। अब सारी कंडीशन आप यहाँ पर पुट कर दोगे साहब। तो पुट करने के पश्चात हमारे पास निकल के क्या आ जाएगा, आर थ्री में मैंने रिप्लेस कर दिया, R three minus three R one. अब देखिए इतना आप पुट करोगे तो माइनस का दो मैंने बाहर ले लिया, वन और दो एक्स और वाई ये हो गया हमारे पास, तो वाई माइनस टू एक्स बराबर क्या हो गया जीरो, तो वाई बराबर टू एक्स निकल के आ जाएगा। अब देखिए जो हमारे पास समीकरण आई है ना, वो ये आई है कि वाई बराबर टू एक्स। तो सुन लीजिए माय डियर स्टूडेंट, जिसने मुझसे ये क्वेश्चन पूछा था व्हाट्सएप में, यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा वाई बराबर टू एक्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा, हम आपसे उम्मीद करेंगे कि ऐसे ही क्वेश्चन लगातार पूछते रहिए, ठीक है। सारणिक हमारे पास रखा है दो माइनस चार जीरो के अवयवों को उपसारणिक और सेकंडज क्या होते हैं।
वो भी आप सीख लीजिए। देखिए सहखंडज की अगर हम बात करें तो सहखंडज मैं आपको यहीं बता देता हूँ माय डियर स्टूडेंट, ध्यान से सीख लेना। उपसारणिक जो यहाँ पर M one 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 row column, देखिए इसके साथ इसके जस्ट इधर वाला जो होता है वो उसका उपसारणिक कहलाता है। अब चार का उपसारणिक क्या होगा, बहुत ही ध्यान से, जीरो, गलत बता रहे हैं आप लोग, गलत नहीं बता रहे हैं, बिल्कुल सही बता रहे हैं। देखिए एम, अब यहाँ पर हमारे पास वन वन है ना, तो इसमें हमसे पूछा है जी बिल्कुल जीरो ही होगा, मैं सही बता रहा था। अब देखिए अब वो कहते हैं हमसे एम टू वन की वैल्यू बताइए, तो इसकी जस्ट अपने वाली ये हो जाएगी। अब हमसे कहते कि एम थ्री की वैल्यू बताओ भैया, तो ये इसके जस्ट वाला ये हमारे दो हो जाएगा। तो आपको मुझे उम्मीद होगी कि आप लोग सारणिक निकालना सीखे होंगे। अब सहखंडज क्या होते हैं वो भी मैं यहाँ बताने वाला हूँ। देखिए ए वन वन का मतलब है यहाँ रो वन और कॉलम वन, इसके सामने वाला जस्ट ये हो जाएगा। बस इतना आपको याद करना है कि जो हमारा उपसारणिक होता है उसमें ज्यों का त्यों होता है, बट यहाँ पर जो सहखंड होते हैं उसमें एक चीज़ आपको याद करना है डियर, सहखंड कभी भी माइनस में नहीं होते हैं, ये आपको हमें अच्छे से याद कर लेना है। अब देखिए हमारे पास हमारे पास ये अगला क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पर, तो समझ में आ गया होगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला है, यदि ए बराबर हमारे पास कोई मैट्रिक्स दे रखा है तो सहखंडज का मैट्रिक्स एडजॉइंट ए ज्ञात कीजिए। देखिए साहब इसमें आप क्या करोगे, इसका मैं एक अच्छा सा फार्मूला आप लोगों के लिए मैंने इसी में डिस्कस किया है। इसका सबसे पहले आप मॉड निकालोगे कि तत्व चार का सहगुणनखंड क्या हो जाएगा भाई, पाँच हो जाएगा, मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि जस्ट क्रॉस वाला कर देते हैं। अब तीन का क्या हो जाएगा, आपको पता है दो हो जाएगा यार, सिंपल है। और दो का तीन हो जाएगा और पाँच का चार हो जाएगा। देखिए ये कैसे हो जाएगा, इसकी क्रॉस कर देते हैं, इसके जस्ट सामने वाला समझ में आ गया होगा, मैंने अभी बताया आप लोगों के लिए। यदि मॉडे के तत्वों का सहगुणनखंड से बना अभी सी हो तो सी बराबर फार्मूला आपको हो जाएगा मॉड के अंदर। अब इसका जो मैंने उपसारणिक निकाला है अब उसमें आप पुट करोगे तो माइनस का फाइव और माइनस का तीन, क्या सॉरी माइनस का दो और माइनस का तीन और चार, इस प्रकार से ये हमारा मैट्रिक्स बन के आ जाएगा। अब सॉरी उपसारणिक बन के आ, क्या हो जाएगा, ये डिटर्मिनेंट बन के आ जाएगा। तो हमारा क्या हो जाएगा साहब, देखिए एडजॉइंट ए हमारे पास जो कंडीशंस है आप बी भी मान सकते हो, जैसा कि मैंने बताया इसका परिवर्त जो हमारा निकल के आता है उपसारणिक, उसका क्या निकालते हैं परिवर्त। तो एडजॉइंट ए बराबर जो भी हमारे पास सहखंड से बना अभी होता है उसका परिवर्त, परिवर्त का मतलब रो को कॉलम में बदल दिया, रो मैंने कॉलम में परिवर्तित कर दी और इस वाली रो को भी मैंने कॉलम में परिवर्तित कर दिए, ये उठा के इधर देख लीजिए। तो इस प्रकार से आपका एडजॉइंट ए निकल के आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल वे में मैं आज की क्लास को स्टार्ट किया हूँ, मुझे उम्मीद है आप लोगों की क्लास अच्छे से समझ में आ रही होगी।
अब देखिए साहब, ये जो क्वेश्चन है इस बेस पर हर साल पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आता है, बट ये दो गुणा दो का आव्यूह दे रखा है और वहाँ पर आपको तीन गुणा तीन का आव्यूह दे रखा होगा। ये भी आपको चार नंबर में, दो नंबर में आ सकता है, देख लीजिए उन्नीस में आया हुआ हुआ, हुआ भी है। ठीक है साहब, देखिए ये बराबर हमारे पास कंडीशन दे रखी है। अब हम इसका मॉड ए निकालेंगे। मॉड ए बराबर होता है, इसकी गुणा इससे करोगे तो ये माइनस का वन हो जाएगा, दो दूनी के चार तो माइनस फाइव, माइनस का five is not equals to zero के बराबर नहीं है, ये भी कंडीशन आपको याद करना पड़ेगा। अब देखिए अतः आव्यूह ए आव्युत्क्रमणीय है, सॉरी व्युत्क्रमणीय है, तो ए के सेकंडज क्या हो जाएंगे वो आपको पता ही होगा, वन इस वन हो जाएगा यहाँ से, और ये इसके दो हो जाएगा, दो का क्या हो जाएगा, दो का हमारे पास दो हो जाएगा और माइनस वन का वन हो जाएगा। ये आप देख सकते हो स्क्रीन पर मैंने ऑलरेडी यहाँ पर करके दिखाया है। अब देखिए मॉड ए मैंने निकाला तो मॉड ए हमारा जीरो के बराबर आ रहा है। ध्यान से सीखते रहना इस चीज़ के लिए क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है आज की। अब आप इसका क्या निकालोगे, सेकंड से बना हुआ आव्यूह निकाल दोगे। वो कंडीशन को आप बिल्कुल क्रम बाई क्रम से यहाँ रख दोगे, ए वन ए टू है ना, तो वैसे मैंने रख दिया तो माइनस वन और माइनस दो और माइनस का दो और वन, ये हमारे पास कोई आव्यूह बनकर तैयार हो गया। अब इसका परिवर्त निकालने, सॉरी इसका एडजॉइंट ए निकालोगे तो एडजॉइंट ए वाला फार्मूला होता है सी का परिवर्त, जो भी हम आप मानो उसका परिवर्त निकाल देना। अब बहुत ही इंटरेस्टिंग क्लास होने वाली है। अब परिवर्त का मतलब क्या होता है, कॉलम को रो में, रो को कॉलम में, तो इस प्रकार से क्या हो जाएगा, और माइनस का वन और माइनस दो और दो और वन, ये निकल के आ जाएगा। अब देखिए, अब आपको मैं बता दूं इन्वर्स का फार्मूला आप ये भी हर कंडीशन में लगाओगे, ये इन्वर्स का फार्मूला होता है कि इन्वर्स इन्वर्स बराबर one upon mod A into adjoint A. ये फार्मूला आप किसी भी इन्वर्स के लिए लगा सकते हो अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो। पाँच नंबर का ये क्वेश्चन होता है, लेकिन कभी-कभी आठ नंबर में भी ये आता है। सो आप इसको ज़रूर लास्ट तक ज़रूर से ज़रूर बात कीजिए। इनवर्स बराबर one upon mod A into adjoint A, one upon mod A की वैल्यू माइनस का फाइव हो गया और यहाँ से और माइनस का ये मैंने एडजॉइंट ए की वैल्यू लगा दी, ये, ये आप देख पा रहे हो स्क्रीन पर ये एडजॉइंट ए की वैल्यू हो गई। यहाँ पुट करोगे तो यहाँ से हो जाएगा वन, वन अपॉन फाइव और दो बटे पाँच और दो बटे पाँच और माइनस का एक बटे पाँच। तो हमने इन्वर्स निकाल लिया, ये आपका इन्वर्स हो जाएगा। बच्चों आपके पाँच नंबर इसमें बिल्कुल फ्री में होते हैं, तो आपको अच्छे से इसको तैयार करना पड़ेगा। अब देखिए साहब, अगला यहाँ पर क्वेश्चन दे रखा है हमारी स्टूडेंट, इसीलिए आपसे बोलेंगे कि चैनल पर अगर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि आपको लगातार क्लासेस यहाँ मिलती रहती हैं। देखिए सिद्ध कीजिए कि सारणिक हमारे पास कोई सारणिक दे रखा है, थीटा से ये स्वतंत्र है, इसको प्रूव करके लेकर आना है। अब फिर क्या करेंगे हम लोग, आर वन के इसमें क्वेश्चन को देख लीजिए।
देखिए साहब, एक्स और sine x, sine theta, cos theta और एक्स हमारे पास एक कंडीशन दे रखा है, तो हम क्या करने वाले हैं, आर वन के सापेक्ष इसमें हम विस्तार करने वाले हैं। देखिए साहब, जब आप इसका विस्तार करोगे तो विस्तार के लिए मैंने ऑलरेडी क्लास बता दी है, वहाँ से आप वॉच कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप लोगों के लिए, या आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा। जब आप इस चीज़ को सॉल्व करोगे ना, तो यहाँ से देख लीजिए ये सारी कंडीशन क्या हो जाएंगी, इस प्रकार से x x square plus one और प्लस एक्स इंटू वन, तो इस प्रकार से एक्स की क्यूब आ रहा है, माइनस का एक्स की क्यूब आंसर निकल के आ रहा है, और जो आंसर आ रहा है वो क्या है, थीटा से स्वतंत्र है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था, सो मैंने इस क्लास में डिस्कस किया। अब बढ़ते हैं आगे। अगर आपको क्लास अच्छा लग रहा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना और इस क्लास को अपने दोस्तों के साथ अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर से ज़रूर शेयर कर देना। देखिए साहब, उनकी भी हेल्प हो सके ऐसा हमारा मोटिव है, क्योंकि स्टूडेंट सभी के लिए अच्छी नॉलेज देना यही हमारा एम है, ठीक है। अगला यहाँ पर क्वेश्चन दे रखा है, हमारे पास कोई Determinant दे रखा है, हमें बराबर वन लेकर आना है। ये हमारा आर वन हो गया, जैसे आप देख पा रहे होगे, ये are to हो गया, ये आर थ्री हो गया। बिल्कुल बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, बेसिक से, आपको ऐसा बेसिक कहीं नहीं मिलेगा। देखिए साहब, अब हम लोग क्या करेंगे, are to में रिफ्लेक्स करेंगे R two minus two R one, और तथा आर थ्री में रिफ्लेक्स करो थ्री आर थ्री और माइनस थ्री आर वन. इतनी कंडीशन आप प्रूव करके ले आओ, मैं कर रहा हूँ आपका आंसर विद इन सेकंड में आ जाएगा। प्रूव करने की बात नहीं, मैं ऑलरेडी इसके बारे में यहाँ से देख लीजिए, ये हमारा मैट्रिक्स निकल के आ गया। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो लाइक जरूर कर देना, और साथ ही साथ अपनी कॉपी पेन लेकर जरूर बैठिए, क्योंकि कॉपी पेन के बिना आप इन क्वेश्चनों को नोट नहीं कर पाओगे, है ना। वीडियो को लास्ट तक जरूर बात करना। सी वन के सापेक्ष जब इसका विस्तार करोगे my dear student, तो आपके पास निकल के आ जाएगा one into seven plus three P और माइनस का three into two plus P is equals to seven plus three P, और थ्री पी से थ्री पी काट दोगे तो seven minus one six is equals to one, ये हमारा प्रूव हो जाता है वन। बिल्कुल सिंपल वे में मैंने बता दिया कि किस प्रकार से आप वन को प्रूव कर सकते हो, बिल्कुल सिंपल वे में से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। देखिए साहब, ये मैट्रिक्स हमारे पास अगले सॉरी Determinant दे रखा है, इसको हमें जीरो के बराबर प्रूव करके लेकर आना है। देखिए साहब, हम लोग क्या करेंगे, इसको समीकरण नंबर फर्स्ट मान लेंगे। आप प्रत्येक स्तंभ से और माइनस वन उभयनिष्ठ करोगे तो माइनस वन की क्यूब आप बाहर ले लीजिए, तो ये हमारा समीकरण दो बन जाएगा। अब देखिए साहब, पंक्तियों और, और स्तंभों को बदल दीजिए तो उस कंडीशन में देखिए एक कंडीशन हमारी बिल्कुल समान निकल के आ रही है, माइनस का डेल्टा निकल के आ रहा है, और ये हमारा हो जाएगा टू डेल्टा बराबर जीरो, तो डेल्टा बराबर जीरो आ जाएगा, जो कि हमारा एक हमारा लेफ्ट हैंड राइट निकल के आ रहा है, राइट हैंड साइड, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसको बिल्कुल सिंपल वे में प्रूव कर सकते हो। अब देखिए साहब, अगला यहाँ पर जो क्वेश्चन दे रखा है बिल्कुल इम्पोर्टेंट है, ठीक है साहब।
सारणिका का प्रयोग करके सिद्ध किए बिना सारणिक का प्रसार मत कीजिए। इसमें ये हमसे करा है, इसको प्रूव कीजिए कितना हो जाएगा। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, इसका कलर चेंज करके बता देते हैं अच्छे से, या एनसीईआरटी का क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पर। अब देखिए बायां पक्ष हमारे पास ऑलरेडी दे रखा है क्वेश्चंस में, हमसे बोल रहा है इसको प्रूव करके लेकर आइए। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर देख लीजिए स्क्रीन पर आप लोग A R one, B R two और सी आर थ्री में सक्रिय अंश ए बी सी से भाग दे दीजिए। तो ए बी सी और ए बी सी से आप इसमें भाग दे दीजिए साहब। तो अब क्या करोगे, भाग दोगे तो ए स्क्वायर और ए की cube, A B C A B C क्या हो जाएगा, A B C A B C my dear student cut जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर निकल के आ जाएगा A square B square C square A की क्यूब ए की क्यूब सी की क्यूब वन वन वन, ये हमारे पास कंडीशन निकल के आ गया साहब। सी टू का विनिमय कर दो सी थ्री के साथ, जब आप इसका विनिमय करोगे ना तो आपके पास ये कंडीशन निकल के आ जाएगा। माइनस वन मैंने कॉमन कर लिया है। अब देखिए साहब वन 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 आप ऑलरेडी ऑलरेडी कर दिया, सी वन का रिफ्लेक्स कर दो, विनिमय कर दो, इसका सिंबल का मतलब होता है ऐसे और ऐसे का मतलब है इसका विनिमय कर दीजिए। तो सी वन का विनिमय करोगे सी टू के साथ तो one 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 A square B square C square A की क्यू बी की क्यू सी की क्यू, ये हमारा निकल के आ जाएगा। ये आपका लेफ्ट हैंड साइड से मैंने प्रूव कर दिया राइट हैंड साइड, ठीक है। तो इस प्रकार से इंपॉर्टेंट क्लास हुई आज की। तो कैसा लगा आज का क्लास कमेंट सेशन में ज़रूर बता दीजिए, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग और एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे YouTube channel STUDY SUCCESSFUL को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर से ज़रूर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि आपको लगातार क्लास यहाँ मिलती रहती है, है ना। तो आपसे एक भी क्लास मिस ना हो, इसीलिए वहाँ पर आपको ऑल पर क्लिक करना होगा। अगर आप लोग चाहते हो कि इन क्वेश्चन का मुझे पीडीएफ मिले तो आपको इन क्वेश्चन का पीडीएफ में लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से इसको फ्री में डाउनलोड कर लीजिए, बिल्कुल फ्री में है। और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ जाइए और हमारे फेसबुक पेज से भी जुड़ जाइए, लिंक इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching my my video my dear student my dear friends.